हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। Department of Social Welfare Women and Child Development की तरफ से वैकेंसी आई है, जिसमें अलग-अलग पद हैं और सैलरी भी जो है इसमें अलग-अलग मेंशन की गई है। एज की अगर हम बात करें तो एज भी जो है पोस्ट वाइज जो है अलग रहने वाली है। बाकी जो है information जो कि नोटिफिकेशन में चेक करेंगे। आवेदन आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं आवेदन इसमें कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, बिल्कुल नया नोटिफिकेशन है। Department of Social Welfare Women and Child Development Chandigarh administration की तरफ से ये वैकेंसी आई है। पब्लिक नोटिस में ही जो है आप लोगों को सबसे ऊपर जो है एप्लीकेशन फॉर्म के लिए बताया गया है। इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सबसे पहले दे दिया गया है। तो यहाँ पर जो है अलग-अलग पद हैं, सभी में सैलरी भी अलग है और एज भी अलग दी गई है। 18 नवंबर 2024 लास्ट डेट है। अगर यहाँ पर आप आवेदन करेंगे, यहाँ पर जो है बिल्कुल लास्ट में इन्होंने एड्रेस दे दिया है और थोड़ा सा नीचे आएंगे तो एप्लीकेशन फॉर्म है। इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है, अपने डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी आपको लगानी है, यहाँ पर फ़ोटो लगाना है, इस एड्रेस पर भेज देना है 18 नवंबर 2024 से पहले। अब चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले, अ, 14 पद हैं जिसमें ऑफिस असिस्टेंट, इसमें फीमेल कैंडिडेट के लिए अधिकतर पद हैं, ठीक है, मेल के लिए भी कुछ हैं, बाकी फीमेल के लिए ज़्यादा हैं। तो ऑफिस असिस्टेंट की जो वैकेंसी है जो कि शक्ति सदन सेक्टर 43 में है चंडीगढ़ में, जिसमें एक पोस्ट है फीमेल कैंडिडेट के लिए। और इसमें जो है ग्रेजुएशन के साथ में आपके पास कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए, 3 साल के अनुभव के साथ में। वो 3 साल का अनुभव आपका नॉन गवर्नमेंटल या आईटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन से हो, या फिर स्टेट या डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, अ, जो भी इंस्टीट्यूट है वहाँ का हो। 18 से 37 वर्ष उम्र है, सैलरी इसमें 11,916 है, फिक्स्ड सैलरी है। जैसे जैसे आगे जाएंगे सैलरी जो आप लोगों को बढ़ती हुई नज़र आएगी। ऑफिस इंचार्ज वार्डन, इसमें 2 पद हैं, एक मेल का है एक फीमेल का है। और जॉब लोकेशन क्या रहेगी तो यहाँ पर जॉब लोकेशन भी बता दी है। स्नेहला, Snehlaya for girls sector 15 Chandigarh, Snehlaya for boys, ठीक है, ये भी चंडीगढ़ में। इसमें ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए सोशियोलॉजी, साइकोलॉजी, सोशल वर्क, इन तीन सब्जेक्ट में अगर है तो प्रेफरेंस देंगे ऐसे कैंडिडेट को। अगर इनके अलावा अगर कोई सब्जेक्ट है, ग्रेजुएशन आपने किया हुआ है तो भी अप्लाई कर पाएंगे। एक्सपीरियंस जो है अगर है तो प्रेफरेंस मिलेगी, बाकी बिना एक्सपीरियंस के ऑफिस इंचार्ज के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। 25 से 60 वर्ष उम्र रखी गई है, 18,000 सैलरी है, साथ में जो है इसमें आवास की सुविधा भी रखी गई है, free accommodation. Store keeper cum accountant की वैकेंसी है। ये जगह है जहां आप जॉब करेंगे। इसमें 4 वैकेंसी, एक मेल की है, एक फीमेल की है और 3 मेल की है। कॉमर्स वाले कैंडिडेट ग्रेजुएशन कॉमर्स में और कंप्यूटर पर टाइपिंग स्पीड 35 वर्ड पर मिनट, ठीक है। सैलरी 18,536 पर मंथ फिक्स्ड सैलरी है। 18 से 37 वर्ष उम्र है। प्रोबेशन ऑफिसर की वैकेंसी है 2, ये मेल कैंडिडेट के लिए है। तो इसमें देख लें, इस जगह पर आपको जॉब करनी होगी। इसमें 23,170 फिक्स्ड सैलरी है। क्या मांग रहे हैं तो स्नातक आपका होना चाहिए। बीए में जो है सोशल वर्क या सोशियोलॉजी या सोशल साइंस या एलएलबी वाले कैंडिडेट भी आवेदन कर सकते हैं। तो ये सब्जेक्ट हैं, आप देख लें अगर आप आर्ट्स के कैंडिडेट हैं। 2 साल का इसमें अनुभव भी मांग रहे हैं, वर्किंग विद गवर्नमेंट या एनजीओ या लीगल मैटर, इनको प्रेफरेंस देंगे, ठीक है, प्रेफरेंस देंगे। तो यहाँ पर जो है बिना अनुभव के भी आप आवेदन कर पाएंगे। Good understanding of women and child right and protection issue, तो इनकी समझ आपको होनी चाहिए, जो भी अधिकार हैं वुमेन एंड चाइल्ड्स के। Weightage for work experience candidate proficiency in computer, तो जैसा कि मैंने आपको बोला कि यहाँ पर जो है फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन, अ, जिनके पास एक्सपीरियंस है, कंप्यूटर की नॉलेज है, तो ऐसे कैंडिडेट को यहाँ पर फ़ायदा होगा। अलग से जो वेटेज का फ़ायदा इसमें रहने वाला है। 18 से 37 वर्ष उम्र है। Counsellor day and night shift basis पर एक फीमेल कैंडिडेट 35,473 पर मंथ इसमें सैलरी। इसमें आपके पास जो है प्रोफेशनल डिग्री हो इसकी काउंसलर की, या डिप्लोमा इन साइकोलॉजी, साइकेट्री, ठीक है, इनकी होनी चाहिए। काउंसलर की एक और पोस्ट जो कि अलग जगह पर है, चंडीगढ़ में ही, जिसमें एक वैकेंसी मेल की है और 2 फीमेल की है। सैलरी जो है 35,473 ही रहेगी। ग्रेजुएशन में आपके पास सब्जेक्ट हो सोशल वर्क या फिर सोशियोलॉजी या साइकोलॉजी या पब्लिक हेल्थ या काउंसलिंग, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास काउंसलिंग या कम्युनिकेशन का। 1 साल का जो है अगर अनुभव है तो कैंडिडेट को जो है इसमें प्राथमिकता देंगे।
कंप्यूटर की नॉलेज हो। स्टाफ नर्स की वैकेंसी है, एक पोस्ट है फीमेल कैंडिडेट के लिए। फोर्टी थाउज़ेंड से अधिक सैलरी है, एज तो वही है। एक और है स्टाफ नर्स की वैकेंसी, ठीक है, इसमें जो है ट्वेल्थ मांगा गया है और नर्सिंग का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। IT leader की वैकेंसी है तो जिसमें ग्रेजुएशन के साथ में एक्सपीरियंस हैंडलिंग IT या एमआईएस, इसमें तो अनुभव होना ही चाहिए, तभी आप आवेदन कर सकते हैं। 25 से 40 वर्ष उम्र है, तीस हज़ार जो है फिक्स्ड सैलरी है इंक्लूडिंग ईपीएफ। नेक्स्ट जो है प्रोजेक्ट मैनेजर की वैकेंसी है, तो इसमें तो बहुत अधिक अनुभव मांगा गया है। पोस्ट ग्रेजुएट अगर आप हैं सोशल साइंस में और 10 साल का अनुभव है, सैलरी काफ़ी अच्छी है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड, पचास वर्ष अधिकतम उम्र है। वार्डन के लिए देखें ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए, ठीक है, ग्रेजुएशन होनी चाहिए। जिनको अनुभव है इस पोस्ट पर रहने का तो उनको जो है यहाँ पर प्राथमिकता देंगे, बाकी फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल है। Eighteen thousand per month salary, इसमें रहने की सुविधा भी आपको दी जाएगी। चाइल्ड वेलफेयर ऑफिसर की वैकेंसी है, twenty three thousand one hundred seventy salary है, अठारह से सैंतीस वर्ष उम्र है, बीए में आपके social work, social sociology, social science, तो आप आवेदन कर सकते हैं। दो साल का अनुभव जो है इनमें हो तो इनको बिल्कुल आगे रखेंगे ही। बाकी वुमेन एंड चाइल्ड राइट्स और प्रोटेक्शन इश्यूज, इसकी जो है आपको समझ होनी चाहिए, जानकारी होनी चाहिए, जो भी अधिकार हैं वुमेन के, चाइल्ड के। वेटेज यहाँ पर रहेगा वर्क एक्सपीरियंस का, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल हैं, लेकिन जिनके पास जो इस काम को करने का अनुभव है तो आपको फ़ायदा इसमें होने वाला है। रेजिडेंट सुपरिटेंडेंट का पद है एक फीमेल कैंडिडेट के लिए, सिंगल वुमेन को प्रेफरेंस देंगे। Twenty three thousand one hundred seventy यहाँ पर पे करेंगे और फ्री एकोमोडेशन, रहने की सुविधा भी रहेगी, लेकिन सिंगल वुमेन होनी चाहिए, प्रेफरेंस देंगे ऐसे कैंडिडेट को। यहाँ पर वही मास्टर डिग्री आपका होना चाहिए सोशियोलॉजी में, सोशल वर्क में या सोशल साइंस में या साइकोलॉजी में, और पाँच साल का अनुभव जो है हो। उसके बाद जो है सुपरिटेंडेंट रेजिडेंशियल पोस्ट जो है एक फीमेल कैंडिडेट के लिए, इसमें सैलरी thirty three thousand one hundred, रहने की सुविधा भी रहेगी। पोस्ट ग्रेजुएशन आपकी इन सब्जेक्ट में हो, social work, sociology, child development, human rights, public administration, psychology, psychiatry, Law, public health, community resource management, तीन साल का अनुभव अगर होगा तो ऐसे कैंडिडेट को जो है प्रेफरेंस मिलेगी, ठीक है। और कंप्यूटर की आपको जानकारी भी होनी चाहिए। तो कैसे अप्लाई करना है मैंने आपको बता दिया। सबसे नीचे एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है, एड्रेस दिया हुआ है, अपने डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी के साथ में यहाँ पर भेज देंगे। कोई फ़ीस तो नहीं लग रही है, केवल वॉक इन इंटरव्यू रहेगा जो कि आप लोगों को बाद में इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। जो भी आप ईमेल एड्रेस जो है सेंड करेंगे, कॉन्टैक्ट नंबर सेंड करेंगे, एप्लीकेशन फॉर्म में फिल करेंगे तो उसी में जो आप लोगों को बता दिया जाएगा। Please mention name of post applied for and the resume या एनवेलप। पोस्ट का नाम ज़रूर मेंशन करना है। एक एप्लीकेशन फॉर्म एक पोस्ट के लिए ही रहेगी। अगर आप दूसरी पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहेंगे तो आपको दूसरा फॉर्म फिल करना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you.